नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल report Panda में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि paytm payments bank अपने ग्राहकों को बहुत बड़ी तोहफा दे रही है। जी हाँ दोस्तों, Fixed Deposit करवाने पर। दोस्तों पेटीएम बैंक में अगर आप 1 लाख रुपए की एफडी करवाते हैं तब आपको इतना रुपया मिलेगा इतने महीने में ही आपके खाते में। जी हाँ दोस्तों, paytm bank FD plan 2020 के बारे में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि अगर आप 1 लाख रुपए की एफडी इतने महीने के लिए करते हैं तब कितना आपको मैच्योरिटी मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, और साथ में जानेंगे पेटीएम बैंक में एफडी अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, paytm payments bank FD का इंटरेस्ट रेट क्या है, मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने से पहले अगर आप एफडी तोड़ते हैं तब आपको कितना चार्ज देना होगा, like a pre mature withdrawal. और दोस्तों जानेंगे tax and TDS on Paytm FD account. और लास्ट में जानेंगे दोस्तों documents required to open Paytm bank FD account. दोस्तों इस सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। तो दोस्तों आप मेरा ये पूरा वीडियो शुरू से अंत तक देखें ताकि कुछ छूट ना जाए। और दोस्तों अगर आप भी इस स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं तब आप अपना शहर का नाम मुझे नीचे कमेंट में लिखकर बताएं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों भारत में बचत के लिए सबसे पॉपुलर इन्वेस्टमेंट अगर है तो वो है Fixed Deposit, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं एफडी। बीते कुछ समय में SBI, ICICI bank, HDFC bank समेत कई बैंक की एफडी दरों में बहुत बड़ी गिरावट आई है। ऐसे में आज हम आपको पेटीएम बैंक के बारे में बताने जा रहे हैं जो इस दौर में सबसे ज़्यादा ब्याज दर दे रही है एफडी अगर आप करवाते हैं तो, क्योंकि paytm payments bank भी एफडी करने की सुविधा देता है। हालांकि paytm payments bank को Fixed Deposit की सुविधा प्रदान करने की प्रत्यक्ष तौर पर इजाज़त नहीं है, इसलिए paytm payments bank ने इसके लिए IndusInd bank के साथ पार्टनरशिप किया है। हालांकि ब्याज की दरें IndusInd bank तय करती है। दोस्तों अब जान लेते हैं मैच्योरिटी पीरियड के बारे में। आप देख सकते हैं paytm payments bank में एफडी का जो मैच्योरिटी पीरियड है वह 13 महीने के लिए है, 13 माह का है। दोस्तों अब जान लेते हैं paytm FD interest rate latest क्या है। तो दोस्तों paytm payments bank FD पर सात फीसदी ब्याज दे रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा है इस कोरोना काल में। दोस्तों अब जान लेते हैं प्री मैच्योर विड्रॉल के बारे में। दोस्तों paytm payments bank FD में खास बात यह है कि मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने से पहले ही अगर आप एफडी तोड़ते हैं, ब्रेक करते हैं, तब आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा। हालांकि इसको सात दिन से पहले तोड़ते हैं, सात दिन से पहले तोड़ने पर आपको कोई ब्याज नहीं होगा।
दोस्तों अब जान लेते हैं 1 लाख रुपया अगर आप जमा करते हैं तो आपको मैच्योरिटी कितना मिलेगा। जैसा कि आपको पता है कि paytm payments bank में एफडी का जो मैच्योरिटी पीरियड है वो 13 माह का है और इस पर सात फीसदी ब्याज मिल रहा है। तो अगर आप 1 लाख रुपया 13 माह के लिए जमा करते हैं paytm payments bank में तो आपको सेवन परसेंट के हिसाब से जो आपका मैच्योरिटी बनता है वो आपको मिलेगा एक लाख सात हज़ार छः सौ चार रुपया और यह मैच्योरिटी का पैसा आपके खाते में सीधे सीधे क्रेडिट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। दोस्तों अब जान लेते हैं ऑटो रिन्यूअल। जी हाँ दोस्तों, ऑटो रिन्यूअल फैसिलिटी है आपके मैच्योरिटी पूरा होने पर रिन्यूअल। जी हाँ, in case of renew deposit the new deposit amount consist of the original deposit amount plus the interest less tax deducted at source TDS. On renewal day if the customer has become a senior citizen, renewal do, renewal day if the customer has become a senior citizen या will become a senior citizen, we will auto renew the FD principal plus interest under the senior citizen scheme and not under the scheme it was previously booked in. जी हाँ दोस्तों, अगर रिन्यूअल डे पे अगर कोई कस्टमर सीनियर सिटीजन बन जाता है तब उसका जो ऑटो रिन्यू जो है ना वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा principal plus interest under the senior citizen scheme के अंतर्गत। टैक्सेशन के बारे में बात करते हैं, जाने हैं दोस्तों टैक्स एंड TDS के बारे में। TDS if any will be deducted on interest accruals as per applicable income tax rule. Income tax rule के अनुसार आपका TDS इसमें लागू होगा। दोस्तों अब जान लेते हैं कैसे एफडी अकाउंट ओपन करें paytm payments bank में और क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा। आप अपने मोबाइल में पेटीएम एप्लीकेशन डाउनलोड करें। अगर ऑलरेडी आपके मोबाइल में डाउनलोडेड है किया हुआ तो मोबाइल में आप इसको एप्लीकेशन को ओपन करें। पेटीएम को ओपन करने के बाद आपको बैंक का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करें। उसके बाद अपना पासवर्ड डालें। उसके बाद आपको एफडी का ऑप्शन मिलेगा, फिक्स्ड डिपॉजिट, आप उस पर क्लिक करें। उसके बाद जितना रुपया का आपको एफडी बनवाना है, करवाना है, आप उतना अमाउंट उसमें इंटर करें और प्रोसीड पर क्लिक कर दें। बहुत ही ईजी प्रोसेस है एफडी ओपन करने के लिए पेटीएम बैंक में। डॉक्यूमेंट्स के लिए आप अपना जस्ट केवाईसी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दें पेटीएम में, बस इतना ही है दोस्तों, बहुत सिंपल है। तो दोस्तों अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच। कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.